जैसा कि आप सब जानते हैं, रूस और यूक्रेन के बीच जंग चल रही है। इस युद्ध को देखकर दुनिया सोच रही है कि कहीं तिसरा विश्व इद्धो ना शुरू हो जाए। आप में से भी कई लोग यही सोच रहे होंगे। लोगों की आशंका के चलते अब लोग भविश्यवानियों पर फिर से डिस्केशन करने लगे हैं। ऐसे में सबसे पहले नाम याद आता है नास्त्रो दमस का। नास्त्रो दमस ने अपनी भविश्यवानी की बुक में तीसरे विश्व इद्धो का जिक्र किया है। नास्त्रो दमस एक फ्रेंच फिजिशियन थे और सम्मानित भविश्य वक्ता थे नास्त्रो दमस ने दुनिया के बारे में कई भविश्यवानिया की थी जो हैरान कर देने वाली है नास्त्रो दमस ने अपनी बुक लेज प्रोफेटीज में हजारों ऐसी भविश्यवानिया की थी जिन में से जादा तर सत साबित हुई उन्होंने जो भविश्यवानिया की हैं उन पर दुनिया यकेन करती है क्योंकि उनकी कई भविश्यवानिया सत साबित हो चुकी है नास्त्रोदमस ने साल 2022 के लिए भी भविश्यवानिया की हैं जो दुनिया के लिए बेहट डरावनी हैं, उन्होंने साल 2022 के लिए की गई अपनी भविश्यवानी में धर्ती पर तबाही के संकेत दिये हैं। उनके भविश्यवानी के हिसाब से 2022 में परमानु बम से तबाही मचेगी। नास्त्रो दमस ने अपनी भविश्यवानी में बताया है कि साल 2022 में परमानु बम फटेगा जिसकी वज़े से जलवायू परिवर्तन होगा। इसके अलावा धर्ती की स्तिती में बदलाव हो सकता है। धर्ती पर काफी उथल पुथल मत जाएगी। उन्होंने अपनी भविश्यवानी में कई डरावनी बाते कही हैं। उन्होंने कहा है कि इस साल धर्ती को बहुत जादा नुकसान होगा। एस्टोराइट की वज़े से धर्ती पर तबाही मत सकती है। समुद्र में बड़ी चटाने गिरेंगी जिसके वज़े से भायानक लहरे उठेंगी जो धर्ती के चारो तरफ फैल जाएंगी। समुद्र का जल सतर बढ़ जाएगा जिसके चलते भारी नुकसान होगा। इसके अलावा साल 2022 में महेंगाई बेकाबू हो जाएगी। तबाही मचने के बाद शान्ती आएगी। इससे पहले दुनिया में 72 घंटे के लिए अंधेरा चा जाएगा। उन्होंने कहा कि पतज़ड के मौसम में पहाडों पर बर्फबारी हो सकती है। कई देशों के बीच हो रहे जंग एक प्राकृतिक घटना के बाद समाप्त हो जाएंगे। दुनिया में 3 दिन तक अंधेरा रहेगा जिसके बाद आधुनिक जीवन खत्म हो जाएगा। साल 2022 में फ्रांस में एक बहुत बड़ा तूफान आएगा जिसकी वज़े से तबाही मचेगी। इस तूफान की वज़े से दुनिया के कई इलाके में भीशन, आग, सूखा और बाड जैसी स्थिति उत्पन्न होगी। भविश्यवानी के मुताबिक साल 2022 में बड़े स्तर पर भुक मरी पैदा होगी। उन्होंने कहा है कि साल 2022 में पर्सनल कंप्यूटर का ब्रेन इंसानों पर कंट्रोल कर सकता है। इसके साथ हो सकता है रोबोट मानो जाती को खत्म कर दे। भविश्यवानी के मुताबिक मोनोर का आइलेंड के पास भूम अध्य सागर में मिसाइल के टेस्ट के दौरान यहां एक बड़ा धमाका हो सकता है। नास्त्रो दमस के सैकडों हजारों भविश्यवानियों में हिटलर का शाषन, अमेरिका पर आतंग की हमला और सेकेंड वर्ल वार भी शामिल है। माना जाता है कि उनकी 70% भविश्यवानी बिल्कुल सथ साबित हुई है। उन्होंने भविश्य में 3 वर्ल वार और विनाष्कारी भूकम जैसे भविश्यवानी की। रूस और यूकरेन के चल रहे जंग को देख कर ऐसा ही लगता है कि उनकी भविश्यवानी बिल्कुल सभी साबित हो रही है। आपको क्या लगता है तीसरा वर्ल्ड वार होगा या नहीं अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करें अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और पहले लाइकन दबाना ना भूले